Hey guys, welcome to StudyIQ Now. आप सबको पता है कि U.S और चाइना में रिलेशंस आज के समय काफ़ी ख़राब हैं, काफ़ी टेंशन चल रही है रिगार्डिंग साउथ चाइना सी और वेरियस अदर इश्यूज। अब इस सब के बीच में U.S ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप चला है जिससे चाइना पर काफ़ी प्रेशर आएगा। यूएसए ने ऑफिशियली फंडिंग स्टार्ट कर दी है Tibetan Government in Exile की, मतलब कि जो तिबेतियन सरकार आज के समय इंडिया में है उसकी फंडिंग U.S ने स्टार्ट कर दी है। This is very huge. जो पहली फंडिंग है काफ़ी छोटी है, मगर Tibetan Government in Exile ने यह कहा है कि इस फंडिंग के बाद से रास्ता खुल गया है मच बिगर फंडिंग के लिए। और अब इससे साफ दिख रहा है कि U.S आने वाले समय में तिब्बत का काफ़ी यूज़ करेगा अगेंस्ट चाइना। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक के बारे में, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, Google Play Store पे जाओ, डाउनलोड करो StudyIQ एजुकेशन ऐप, और आप अगर IAS की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमारा स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है, यहाँ पर आप इसको परचेज कर सकते हैं। इसके लिए EMI ऑप्शन भी अवेलेबल है। अब यहाँ पर आप देखोगे मैप में आपको दिख रहा होगा तिब्बत। एक ज़माना था कई दशकों पहले जब तिब्बत एक आज़ाद कंट्री था बिटवीन इंडिया और चाइना। 1950s में चाइना ने इस देश पर अटैक किया और इसको ज़बरदस्ती अपने देश का पार्ट बना लिया। उस वक्त इंडिया और यूएसए का एक बहुत ही बड़ा जियोपॉलिटिकल ब्लंडर ये था कि हमने चाइना को रोका नहीं और चाइना की ज़्यादा आलोचना भी नहीं करी, इवन दो चाइना ने एक बहुत ही बड़ी कंट्री को अनेक्स करके अपना पार्ट बना लिया था। नाउ जब चाइनीज गवर्नमेंट तिब्बत पे कब्जा कर चुकी थी और ये तिब्बत में रेडिकल चेंजेस कर रहे थे, इनका जो कल्चर है ये फोर्सफुली चेंज कर रहे थे, कई लोगों को यहाँ पर मारा गया। उस वक्त तिब्बत के जो लीडर्स थे, जो इनके मिनिस्टर्स थे और प्राइमरली जो दलाई लामा थे, वो तिब्बत से आ गए इंडिया में। और 1958 से तिब्बत की एक गवर्नमेंट इन एग्जाइल फंक्शन कर रही है इंडिया से, और इस गवर्नमेंट इन एग्जाइल का ऑफिशियल नाम है सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन। ये कहते हैं कि हम लेजिटिमेट सरकार हैं तिब्बत की, और ऑब्वियस ही बात है कि चाइना ने कभी भी इस सरकार को स्वीकार नहीं किया। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन का पर्पस क्या है, क्या ये वापस तिब्बत पर रूल करना चाहते हैं? नहीं, इन्होंने कैटेगोरिकली ये बोला है अपनी तरफ से कि इनका मेन मकसद ये है कि तिब्बत की आज़ादी होनी चाहिए। एक बार तिब्बत आज़ाद हो गया तो जो ये मिनिस्टर्स हैं, जो यहाँ पर पॉलिटिशियंस हैं, ये वापस तिब्बत में चले जाएंगे और फिर सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन को डिसॉल्व कर दिया जाएगा, नई पॉलिटिकल पार्टीज वहाँ पर स्टार्ट करेंगे। तो इनके जो गोल्स हैं, जो इनकी विजन है, काफ़ी क्लियर है। और यहाँ पर आप देख पाओगे इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन, इसका होम पेज है। इनकी मेन हेडलाइन है इस वक्त, CTA receives almost 1 million US dollars in direct funding from the US government. US सरकार की एफिलिएटेड एजेंसी, इस केस में यूएस एड, जिसकी फुल फॉर्म है United States Agency for International Development, इसने सीधा डायरेक्ट फंडिंग करी है सेंट्रल तिबेतियन एडमिनिस्ट्रेशन को। नहीं तो इससे पहले आप अगर देखो तो हिस्टोरिकली सीटीए को जो फंडिंग मिलती है वो या तो अमेरिकन एनजीओ से मिलती है जो बहुत ही डिस्टेंटली रिलेटेड होते हैं टू द अमेरिकन गवर्नमेंट, या फिर इंडियन एनजीओ। इंडियन गवर्नमेंट और अमेरिकन गवर्नमेंट चाइना को नाराज़ ना करने के लिए काफ़ी बार इनकी डायरेक्ट फंडिंग करते नहीं थे, मगर अब शायद एक ऐसा टाइम आ चुका है जब चाइना के प्रति जो फ्रस्ट्रेशन है यूएस और इंडिया दोनों की, ये इतनी बढ़ चुकी है कि यूएस ने ओपनली कहा है कि हम यहाँ पर फंडिंग स्टार्ट कर रहे हैं of the Central Tibetan administration. तो देखो अभी जो तिब्बत की गवर्नमेंट इन एग्जाइल है, इसके जो प्रेसिडेंट है सेंगे, इनकी ये स्टेटमेंट है। ये कह रही हैं कि जो, अ, डायरेक्ट फंडिंग हुई है यूएस की टू सीटीए, इससे पहली बात तो एक लॉन्ग जो हमारा डिज़ायर था ये फुलफिल होता है, यूएस की सपोर्ट खुल के सामने आती है। और फिर ये कहते हैं this award paves the way for a more substantial funding relationship between US aid and the CTA। मतलब कि इन द फ्यूचर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि और भी ज़्यादा मिलियंस ऑफ डॉलर्स यूएस से आएंगे Tibetan Government in exile को। अब इसको एक बहुत ही न्यूट्रल तरीके से हम एनालाइज करें तो इसको हम कैसे देख सकते हैं? वेल देखो, यहाँ पर यूएस ने एक वार्निंग शॉट दिया है चाइना को। यूएस ने ठीक है यहाँ पर फंडिंग प्रोवाइड करी है, मगर फंडिंग काफ़ी छोटी है, वन मिलियन डॉलर्स, अ, रफली कुछ करोड़ रुपीस होते हैं। ये कोई सब्सटैंशियल अमाउंट है नहीं जिससे, अ, तिब्बत की जो आज़ादी की मूवमेंट है खड़ी हो जाएगी। It is a very small amount. तो हो सकता है कि यूएसए यहाँ पर चाइना को वार्निंग दे रहा हो कि जिस तरीके से आपका बिहेवियर है साउथ चाइना सी में, सेनकाकू आइलैंड्स को लेकर लद्दाख में, इसको आप करेक्ट करिए, नहीं तो इन द फ्यूचर हम और फंडिंग प्रोवाइड करते रहेंगे। और देखो ये जो फंडिंग वाला इशू है, इसके अलावा भी यूएस और चाइना इन रिसेंट टाइम्स काफ़ी बार एक दूसरे पर वीज़ा रिस्ट्रिक्शन लगा चुके हैं रिगार्डिंग तिब्बत। चाइना ने बहुत सारे अमेरिकन सिटीजन्स पर वीज़ा की रिस्ट्रिक्शन लगाई है क्योंकि वो कह रहे हैं कि ये प्रोपेगेंडा फैलाते हैं अबाउट तिब्बत। सिमिलरली यूएसए ने उन चाइनीज ऑफिसर्स पर सैंक्शंस लगाए हैं, वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं जो यूएस के हिसाब से ह्यूमन राइट्स वायलेशन और अत्याचार कर रहे हैं तिबेतियन लोगों पर। और जो यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं माइक पॉम्पेओ, जो आज के समय सबसे अग्रेसिव है टुवर्ड्स चाइना, डोनाल्ड ट्रंप को देखिए ये अब काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो चुका है, बहुत सी डिटेल्स की जानकारी है नहीं, काफ़ी बार वो कहना कुछ चाहते हैं क्या कुछ और जाते हैं, क्योंकि उनको काफ़ी बार पता ही नहीं होता कि जियोपॉलिटिकल समीकरण है क्या। वो कभी भी करियर पॉलिटिशियन थे नहीं, ही वॉज अ बिजनेसमैन। अब वो पहली बार अपनी लाइफ में एक पॉलिटिशियन का रोल निभा रहे हैं। तो माइक पॉम्पेओ आज के समय ज़्यादातर जो फॉरेन पॉलिसी है उसकी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स खुद दे रहे हैं। तो इन्होंने ये कहा है कि एक्सेस जो है तिबेतियन एरिया का, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यूएस को इंश्योर करना है कि तिब्बत में ह्यूमन राइट्स मेंटेन किए जा रहे हैं या नहीं, और हमारे हिसाब से मतलब कि यूएस के हिसाब से बीजिंग आज के समय फेल कर रहा है to prevent environmental degradation near the headways of Asia's major rivers.
U.S का आरोप यह है कि पहली बात तो जो चाइनीज़ अथॉरिटी है, ये अत्याचार करती है तिब्बत के लोगों पर। उसके अलावा जो चाइनीज़ गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं, उसकी वजह से तिब्बत का जो वातावरण है, जो यहाँ पर एनवायरनमेंट है, ये भी डिग्रेड हो रहा है। और जो आसपास की यहाँ पर नदियाँ हैं, जो नदियों के स्रोत हैं, वो भी पॉल्यूटेड हो रहे हैं। और तिब्बत की सिग्निफिकेंस यहीं पर नहीं रुकती। ताइवान एक ऐसा देश है जो इनडायरेक्टली U.S के काफ़ी करीब है। जो भी इनके फॉरेन पॉलिसी मूव्स होते हैं वो इनडायरेक्टली U.S से बातचीत करके ही लिए जाते हैं। तो ताइवान ने भी ये कहा है कि हम चाहते हैं कि दलाई लामा जो इंडिया में है इस वक्त, ये बहुत ही जल्द ताइवान को विजिट करें और ताइवान में इनका ये बहुत ही भव्य वेलकम करेंगे। तो साफ यहाँ पर दिख रहा है कि U.S ने तिब्बत का कार्ड प्ले करना स्टार्ट कर दिया है अगेंस्ट चाइना। अब क्या हमें इसे एक पॉजिटिव तरीके से देखना चाहिए? देखो ऑब्वियसली बात है, इससे चाइना पर कुछ प्रेशर बनेगा, मगर नीड यहाँ पर यह है कि तिब्बत को लेकर इंडिया और U.S दोनों मिलकर एक प्रॉपर पॉलिसी बनाएं और उस पर काम करें। अभी के लिए क्या देखा गया है कि तिब्बत का कार्ड प्ले होता है, चाइना पर यह दबाव डालते हैं। अगर चाइना दो कदम पीछे हटता है तो उसके बाद इमीडिएटली हम तिब्बत को भूल जाते हैं और हम सोचते हैं कि ठीक है, चाइना की problem for the time being resolve हो चुकी है, everything is back to normal. मगर अब टाइम ये आ चुका है कि इंडिया और U.S और साथ ही साथ बाकी जो क्वाड कंट्रीज हैं, जिसमें जापान भी आता है, ऑस्ट्रेलिया भी आता है, ये चारों कंट्रीज फोकस करें तिब्बतियन फ्रीडम पर और कोशिश करें कि चाइनीज गवर्नमेंट पर और ज़्यादा प्रेशर आए रिगार्डिंग तिब्बतियन लिबरेशन। ये जो प्रोसेस है बहुत डिफिकल्ट होगा, इसमें काफ़ी कठिनाइयाँ आएंगी, बट I am sure आप सब लोग एग्री करेंगे कि तिब्बत के लोग डिजर्व करते हैं अपना एक free independent country. So this is right now the end of this video. Thanks for listening and as always, God bless you all.